अनुजेश जी इस वक्त हमारे साथ जो कि बीजेपी के प्रत्याशी हैं karhal से, वो जुड़ गए हैं। अनुज जी, अनुजेश जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। और सबसे पहला सवाल ये कि बीजेपी के प्रत्याशी आप बना दिए गए हैं।
धन्यवाद न्यूज News18 को।
चलिए आप अनुजेश जी, आप बना दिए गए हैं बीजेपी की तरफ से प्रत्याशी, लेकिन देखिए आप परिवार के भीतर से ही, यानी कि जो यादव परिवार है उनके भीतर से भी कई तरह के आरोप आप पर लग रहे हैं, तो क्या अब karhal की जो लड़ाई है वो परिवार की लड़ाई बन गई है क्या अनुजेश जी?
नहीं, परिवार की क्यों है, ये भाजपा की और samajwadi party की लड़ाई है।
हम्म लेकिन आपने shivpal yadav का बयान सुना?
हाँ, शिवपाल चाचा का बयान बताया था कल, मुझे जानकारी मिली है तो मैंने उस पर किया था कि पहले चाचा अपने गलेवान में झांकें, पहले उन्होंने पार्टी सपा तोड़ी थी अपने मतलब के लिए, अब उनके पुत्र पुत्र को सपा ने उन्होंने पार्टी से बदायूं से चुनाव लड़ा दिया, तो वो आज चचा भतीजे एक हो गए।
हम्म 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 ठीक है। अच्छा ये बताइए, चूंकि आप कह रहे हैं कि उन्होंने पार्टी तोड़ी, लेकिन आपको सामने से एकदम ऑफर दिया गया कि देखिए आप यादव परिवार में आप शामिल नहीं होंगे, और अगर आपको यादव परिवार में आना है तो फिर आपको प...
हम्म मैं चाचा को मैं, मैं
जी जी बोलिए।
तो मैं चाचा को मैं मैं उनका सम्मान करता हूं, मगर उनसे मगर उन, मैं उनको ऑफर दे रहा हूं, वो पार्टी में आ जाए, मेरी भाजपा में मेरे साथ आ जाए। पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है भाजपा।
अच्छा ये चलिए, आप आप उनको ऑफर दे रहे हैं, वो आपको ऑफर दे रहे हैं, लेकिन अनुजेश जी एक बात बताइए, पहले अपर्णा फिर आप, एक एक कर पार्टी, यानी कि आपने samajwadi party को छोड़ा, आपने बीजेपी का दामन थामा, इसके पीछे की क्या वजह है?
हाँ। हाँ,
क्या परिवार में या फिर पार्टी में, samajwadi party में उस तरह की बातें नहीं थी आ, कि आप लोगों को एक आप जो स्थान चाहते थे वो स्थान नहीं मिला, या इसके पीछे की कोई और वजह आपके अपर्णा के?
पर, पर ये बताइए, परिवार पर, पर, परिवार को कब कौन अपना छोड़ता है?
हम्म हम्म
कोई पर, मेरे साथ कुछ विश्वासघात किया होगा तभी मैंने पार्टी छोड़ी थी।
क्या नाराजगी, क्या पार्टी से क्या नाराजगी या परिवार से क्या नाराजगी अनुजेश जी?
मेरे साथ अन्याय किया। मैं मेरे मेरे पहले एक यहाँ का पूर्व विधायक है, उसका मैं नाम नहीं लेता ना चाहता हूँ, उसने मेरे पत्नी के खिलाफ तथाकथित पति का आरोप लगाया था, मगर उन उसको यह नहीं मालूम कि सैफई जब बारात गई थी, लाखों लोग मेरी बारात में गए थे।
हम्म हाँ। हम्म
उस पूर्व विधायक को ये तमीज नहीं है कि वो तथाकथित पति बताता है, पत्नी बताता है मेरे को, धर्मेंद्र सांसद और akhilesh yadav की बहन को।
हम्म हम्म
उन उनको इतनी शर्म नहीं है, एक पूर्व विधायक एक इतनी बड़े परिवार की बिटिया को, बहन को आरोप लगाता है।
हम्म हम्म लेकिन एक बात बताइए अनुजेश, मतलब नाराजगी आपकी इसी को लेकर है?
मेरी लड़ाई इसी बात पे लेके है जी।
जी जी।
तो अच्छा ये बताइए, यही सब वजह थी कि आपने पार्टी छोड़ी? अच्छा, आपके बीजेपी से चुनाव लड़ने को लेकर शिवपाल चाचा ने तो बयान दे दिया, लेकिन डिंपल की तरफ से या फिर अखिलेश की तरफ से किसी तरह का कोई बयान नहीं आया है।
तो मुझे तो चाचा ने जब बयान दिया तो मुझे भी बोलना पड़ा है, और मैं तो पार्टी, राष्ट्रीय पार्टी का प्रत्याशी हूँ।
हम्म
मैं, मुझे पार्टी ने, मेरे योगी जी, मोदी जी ने मुझ पर भरोसा किया है, तो मैं इस भरोसे को पूरा कायम रखूंगा। और जो चाचा कहते हैं पर्चा वापस कर लो, तो मैं ये तो मैं कभी करूंगा ही नहीं, ज़िंदगी में पार्टी में रहूंगा। और भाजपा ने मेरा सम्मान रखा है तो मैं भाजपा के साथ हूँ मरते दम तक।
चलिए, मरते दम तक आप ये कह रहे हैं कि अब मैं कहीं भाजपा का दामन छोड़कर नहीं जाने वाला, लेकिन ये बताइए कि जो आपके अपोजिट में खड़े हैं, आप उनके फूफा लगते हैं, वो आपके भतीजे लगते हैं, उनके लिए कुछ कहेंगे आप? किस तरह की लड़ाई देखते हैं आप?
जी तो रिश्ते तो नहीं, वो तो रिश्ते में फूफा बड़ा होता है तो फूफा ही जीतेगा।
यानी पूरी तरह से दावा कर रहे हैं आप अपनी जीत का, और कहीं ना कहीं आप देश को ये
पूरा समर्थ,
जी जी बोलिए।
पूरे जन्म, पूरे समाज का, हर वर्ग का, हर समाज का मुझे समर्थन मिल रहा है।
हम्म लेकिन ये बताइए, अगर karhal पर जैसे samajwadi party कह रही कि देखिए भाई हम तो नौ में से नौ सीट लेकर आएंगे, बीजेपी भी पूरा दावा ठोक रही है, लेकिन बात karhal seat की करें तो थोड़ा क्रूशियल जरूर है यहां से अनुजेश जी, और प्रत्याशी भी आपके परिवार का भी है, आपकी पिछली पार्टी का भी है।
नहीं वो तो है, मगर मुझे अरे मगर मेरा भी इस पर karhal की जनता से पुराना घिरोर विधानसभा था, मेरी परिवार के यहाँ से विधायक रहे हैं, मम्मी रही हैं, मैं भी लड़ा था, तो मेरा भी इस घिरोर की जनता और karhal की जनता से मेरा पूरा जिन बचपन से मेरा लगाव रहा है।
हम्म लेकिन एक बात अनुजेश जी और बताइए, चूंकि samajwadi party के लिए कहा जाता है कि samajwadi party को हमने देखा भी है, मतलब परिवार के भीतर से ही आठ दस लोग चुनाव लड़ते हैं, जीत जाते हैं, इस वक्त पार्टी में हैं, वो अलग अलग पोस्ट पर हैं। आप तो भाई दामाद हैं उस पार्टी के, दामाद रहते हुए आपको बहुत सारी दिक्कतों का सामना, जैसा आपने बताया कि कुछ आपको दिक्कत थी पार्टी से और परिवार से, इसीलिए आपने छोड़ा, क्या यही वजह थी samajwadi party छोड़ने की?
जी जी जी।
नाराजगी क्या थी?
मैंने बता तो दी, यही नाराजगी थी।
और आप, आपको लग रहा था कि यहां मेरा भविष्य राजनीतिक भविष्य नहीं है?
और क्या और क्या मेरा राजनीतिक भविष्य वहाँ हो ही नहीं सकता है। पीडीए पीडीए की बात करने वाले उसमें परिवारवाद है, वहाँ और किसी यादव का नंबर नहीं आएगा उसमें।
हम्म हम्म और किसी यादव
जो एमपी चुनाव में नहीं और बताइए, पांच टिकट दी एमपी के चुनाव में, और किसी यादव को भी दे सकते थे पूरी यूपी में, और ये कोई यादव है ही नहीं ऐसा लड़ने लायक काबिल जो सपा से लड़ सकता था।
हम्म हम्म यानी आप जिस परिवार से आते हैं उसी परिवार पर परिवारवाद का आरोप आप लगा रहे हैं अनुजेश जी।
अरे क्यों लगा रहे हैं? मे, मेरे परिवार भी राजनीतिक परिवार नहीं है।
हम्म
जब पुराना परिवार है मेरा, मैं सन बावन से मेरे बाबा सब लोग चले आ रहे हैं, तो मुझे राजनीति करनी है तो जब वो सपा वाले या कोई समझेंगे नहीं, पार्ट और लोगों को किसी यादव को टिकट नहीं देंगे तो फिर भाजपा में ही हम अपना भविष्य देख रहे हैं।
हम्म हम्म ठीक है, अपना भविष्य आप भाजपा में देख रहे हैं, भाजपा ने आपको उम्मीदवार बनाया है, लेकिन karhal की जनता का क्या मूड है? आप तो गए होंगे उनके बीच में, karhal में samajwadi party भी ताल ठोक रही है, आपके भतीजे आपके सामने खड़े हैं, किस तरह से karhal की जनता आ, आपको आ, मतलब एक्सेप्ट करेगी?
पूरा
क्या कुछ उनके पास आप रख रहे हैं बीजेपी की तरफ से?
वो मुझे karhal की जनता पे पूरा भरोसा है, हर समाज, हर वर्ग, हर समाज से मुझे समर्थन मिल रहा है।
हम्म
मैं रोज जनसभा कर रहा हूँ, पूरा अपार समर्थन मिल रहा है मेरे को।
अच्छा, एक आरोप पार्टी और लगाती है samajwadi party कि अनुजेश आपको वहां से बीजेपी ने प्रत्याशी karhal से घोषित किया, सामने आपके भतीजे ही हैं, आ, कि जानबूझकर बीजेपी पहले परिवार पार्टी तोड़ती है और फिर वहां से आ, जो लोग निकलते हैं उसी परिवार के खिलाफ उसे खड़ा कर देती है। इस तरह के आरोप samajwadi party की तरफ से लगते हैं।
जब चाचा पार्टी तोड़ के गए थे तब तब आरोप नहीं लगा था, मैं चला गया भाजपा में तो आरोप लग गया।
हम्म
चाचा ने भी तो नई पार्टी बनाई थी, बताइए
हम्म तो चाचा तो चाचा देखिए घूम फिर के वापस चले गए samajwadi party में, आपको भी बुला रहे हैं।
चाचा ने क्यों बनाई पार्टी? अब नहीं, मुझे मत ना बुलाएं, चाचा अपने पुत्र को सबको एडजस्ट कर लें, और कोई रह गया है परिवार में उसको भी एडजस्ट कर लें चाचा।
हम्म अच्छा, तेज के लिए क्या कहेंगे? तेज आपके सामने है और तेज भी दावा कर रहे हैं, तेज का भी अपना जनाधार है, वो भी कह रहे हैं कि देखिए समाजवादी,
मेरा कोई तेज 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 प्रताप से मेरा कोई मुकाबला नहीं है, मैं हजारों वोटों से उन, उनसे जीतूंगा।
लेकिन वो तो कह रहे हैं कि इस बार मामला बड़ा टाइट है, बड़ा टफ है, क्योंकि तेज सामने है और karhal में एसपी अपना दावा ठोक रही है और तेज भी लगातार हम देख रहे हैं किस तरह से प्रचार प्रसार कर रहे हैं। उनके प्रचार में क्या शिवपाल हो या फिर डिंपल हो, सभी पूरा परिवार जुटा हुआ है।
तो मेरे लिए भी भाजपा के हर कार्यकर्ता, हर बड़ा योगी जी और संगठन के सभी लोग मेरे साथ लगे हुए हैं।
हम्म।
उनके साथ परिवार है तो मेरे साथ पार्टी और सब संगठन लगा हुआ है मेरे साथ।
हम्म। तो मतलब जीत का
और जनता लगी हुई है।
बिल्कुल, तो karhal की जनता पर पूरा विश्वास है अनुजेश जी आपको?
सौ परसेंट जीतूंगा मैं karhal से। पूरी, पूरा विश्वास है। मैंने बहुत सेवा की है karhal की जनता ने, मेरे परिवार ने की है। मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे साथ धोखा नहीं करेगी karhal की जनता, मेरे विजय घोषित विजय करेगी।
हम्म। अच्छा ये बताइए, अगर अगर वहां से जिस तरह से samajwadi party है उसने तेज को वहां से टिकट दिया है और उनका कहना है कि वहां से वो जीत भी जाएगी, इस तरह का दावा है, हालांकि आपकी तरफ से भी कहा जा रहा है, लेकिन तेज को भी आप नकार नहीं सकते हैं, प्रत्याशी तगड़ा है, इस बात को मानते हैं कि नहीं अनुजेश जी?
नहीं, मैं नहीं मानता हूँ, नहीं है कोई, मैं पार्टी मेरे कोई मुकाबला नहीं है मेरा तेज प्रताप का।
कुछ कहना चाहेंगे तेज को?
नहीं, मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगा उनको।
आपने एक तो कह दिया कि हाँ ठीक है, जीत तो मेरी होगी।
हाँ, जीत होगी मेरी।
अच्छा ये बताइए, चूंकि अखिलेश अखिलेश ने अब तक इस पर कुछ भी नहीं कहा है और अखिलेश ने कुछ भी नहीं कहा उन्होंने कि जिसको भी प्रत्याशी बनाएंगे हम तो हरा ही देंगे। अखिलेश लगातार वहां से दम भर रहे हैं।
अब उनके बारे में ज़्यादा मैं कुछ कहना नहीं चाहता हूँ, ठीक है।
अखिलेश, डिंपल, धर्मेंद्र, सभी लोग।
जो जो मेरे जो मेरे खिल, जो मेरे खिलाफ बोलेंगे तो उन उनके खिलाफ मैं बोलूँगा। अभी मैं कुछ बोलना नहीं चाहता हूँ, मैं अपने प्रचार में व्यस्त हूँ, मेरे क्षेत्र में घूम रहा हूँ मैं।
ठीक है, और जनता के सामने क्या मुद्दे रखने वाले हैं karhal से अनुजेश जी?
जनता के सामने विकास के और मोदी जी द्वारा जो किसान किसान सम्मान निधि और आयुष्मान कार्ड वाले और राशन वाला और जो क्षेत्र में मेरे माता बहनों का जो सम्मान, किसी की हिम्मत नहीं है गुंडे की जो मेरी माँ बहन को, बेटियों को कोई उनसे साथ कोई गलत काम करे।
हम्म ठीक है अनुजेश जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे बातचीत करने के लिए।
ठीक है तो।